जय हिंद दोस्तों, मैं कुलदीप राजपूत आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Uday Rajput academy में। आज हम इस वीडियो में वेन आरेख मतलब Venn diagram को पढ़ने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हमने syllogism को कंप्लीट किया, यदि आपने उनको नहीं देखा है तो प्लीज़ वो वीडियोस देखिए, आपको बहुत काम आने वाली है। ठीक, यहाँ पे जो वेन आरेख है ये भी उस टॉपिक से ही रिलेटेड है। हमें आरेख को पहचानना होगा। इसमें कुछ संबंध दिए जाएंगे, उन संबंध को पहचानने के बाद हमें इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग उस क्वेश्चन को सेटिस्फाई करना होगा। संबंधों के आधार पर पहचान द्वारा वेन आरेख हमको चुनना होगा कि कौन सा सही होगा। ठीक है, जैसे कि पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, दी गई आकृति में, ये जो आकृतियां दी गई हैं ए बी सी डी में, कौन सी आकृति मुंबई और महाराष्ट्र, किसको, मुंबई और महाराष्ट्र के संबंध को प्रदर्शित करती है। देखिए, मुंबई और महाराष्ट्र दो नाम है और दो दो ही आकृति हमें हर एक डायग्राम में दी गई है। मतलब हम कह सकते हैं एक मुंबई है तो एक महाराष्ट्र है, एक मुंबई है तो एक महाराष्ट्र, एक मुंबई है तो एक महाराष्ट्र। ठीक, अच्छा, तो इन दोनों में संबंध क्या है? इन दोनों में संबंध ये है कि महाराष्ट्र में मुंबई है। ठीक है, मुंबई महाराष्ट्र से बाहर है क्या? नहीं है ना। महाराष्ट्र, यदि हमने मान लिया एक पॉइंट को महाराष्ट्र बनाया तो मुंबई बाहर तो नहीं हो सकता, पहला ऑप्शन गलत है। मुंबई और महाराष्ट्र का कुछ भाग जुड़ा नहीं है, है ना, क्यों? क्योंकि मुंबई तो महाराष्ट्र में है। अब हमने मान लिया कि इस बाहर वाले को हमने महाराष्ट्र बना दिया, क्या बना दिया? महाराष्ट्र, और अंदर वाले को क्या बना दिया? मुंबई। तो क्या सही दिख रहा है ये? बताओ, महाराष्ट्र में मुंबई है, है ना। तो option number C according to question सही होगा। ठीक है, इस प्रकार से ही हमें संबंधों को पहचानना है और डायग्राम के अकॉर्डिंग आंसर देना होगा। संबंध पहचानना जरूरी होगा, इसलिए संबंधों के आधार पर हम डायग्राम वाले क्वेश्चन स्टार्टिंग में कर रहे हैं। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन होगा उसी प्रकार उन दोनों के बीच संबंध पहचान के हमें लिखना होगा। क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आया होगा। यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें ऑप्शन मैंने पहले ही लिख दिए हैं, वही सेम ऑप्शन है, दो अलग अलग, दोनों का कुछ भाग जुड़ा हुआ, एक एलिमेंट में दूसरा एलिमेंट जुड़ा हुआ है, उससे बाहर नहीं हो सकता है, या इनमें से कोई नहीं। ये चार ऑप्शन है। और इसका पहला क्वेश्चन मैंने लिखा है कि पुरुष और महिला के बीच संबंध किस आकृति द्वारा दर्शाया जा सकता है। देखिए महिलाएं अलग होती हैं, पुरुष अलग होते हैं। ठीक है, महिला एक प्रकार की जाती है, पुरुष एक प्रकार की जाती है, दोनों में कोई ऐसा संबंध नहीं है कि दोनों को हम साथ बनाएं।
ठीक है, तो इसका अलग अलग वाला डायग्राम सही होना चाहिए अकॉर्डिंग टू महिला एंड पुरुष और उनके बीच के रिलेशन हम लगाएंगे ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि देखिए इन दोनों में ही ये दोनों अलग अलग दिखते हैं, है ना। मान लीजिए ये पुरुष तो ये महिला, दोनों अलग अलग जाती हैं, दोनों अलग अलग दिख भी रहे हैं, क्योंकि हम ये नहीं कह सकते कुछ महिला का भाग कुछ पुरुष भाग से जुड़ा हुआ है, ठीक है, और ना ही हम ये कह सकते कि पुरुष सारे के सारे महिलाओं के अंदर आते हैं, है ना। तो ऐसा भी इसमें नहीं कह सकते, और इनमें से कोई नहीं की बात तब होगी जब इन तीनों ऑप्शन में से कोई आंसर ना बन पाए, तब ऑप्शन नंबर डी टिक करेंगे। ठीक, तो यहाँ पे यदि हम देखें तो पहला ऑप्शन सही होगा, तो इसके लिए हम ऑप्शन नंबर ए को आंसर बनाएंगे। ठीक है, सेम इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन लिखता हूँ, आप उसका आंसर कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा। अगले में हमें बताना है महिला और शिक्षक के बीच संबंध के अनुसार कौन सा Venn diagram सही होना चाहिए। देखिए महिला और शिक्षक, ठीक है, शिक्षक एक प्रकार की जाति है, शिक्षक महिला पुरुष दोनों हो सकते हैं। ठीक, तो मतलब कुछ महिलाएं शिक्षक हो सकती हैं, लेकिन हम कहें कि सभी की सभी महिलाएं ही शिक्षक होती हैं तो भी गलत है, और हम ये कहें कि कोई भी महिला शिक्षक नहीं होती है तो ये भी गलत है, क्योंकि महिलाएं शिक्षिका होती भी हैं। ठीक है, तो हम ये सही मानेंगे कि कुछ महिलाएं शिक्षक होती हैं, तो हमने मान लिया यदि ये महिलाएं बनाई तो कुछ महिलाएं शिक्षक होती हैं, तो इस प्रकार से इसका डायग्राम बन सकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि हम ये नहीं कह सकते कि कोई भी शिक्षक महिला नहीं है, या हम ये कह सकते हैं कि सभी महिलाएं शिक्षक ही होती हैं। ठीक है, हाँ कुछ महिलाएं शिक्षक होती हैं, कुछ नहीं होती, कुछ पुरुष भी शिक्षक होते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इस संबंध के बीच के लिए सही होगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आ रहा होगा। महिला और शिक्षक दोनों में संबंध क्या है कि शिक्षक एक प्रकार की जाति है जिसमें महिला और पुरुष दोनों हो सकते हैं, वो दोनों हो सकते हैं, इसलिए कुछ भाग हमने महिलाओं का लेते हुए शिक्षक बना दिया कि कुछ महिलाएं शिक्षक होती भी हैं। ठीक, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है भेड़ और गाय के बीच संबंध। भेड़ एक अलग जाति होती है और गाय अलग जाति होती है। तो जब जैसे ही मैंने ये बात बोली भेड़ और गाय अलग अलग जाति होती हैं, तो इसमें अलग अलग जाति को दर्शाने वाला ऑप्शन ए है, ये भेड़ हो गए, ये गाय हो गए, क्योंकि सभी भेड़ गाय हैं, ये बात भी सही है, और सॉरी ये बात सही नहीं होगी, और सभी सॉरी कुछ भेड़ गाय हैं, ये बात भी सही नहीं होगी, है ना। इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसके लिए सही होगा कि ये हमने मान लिया भेड़ बना दिए, ये गाय बना दिए, तो दोनों अलग अलग जाति सेपरेट हो गई। ऑप्शन नंबर बी इसके लिए सॉरी ऑप्शन नंबर ए इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा।
निम्नलिखित में से कौन सा आरेख शिक्षक, शिक्षित, नौकरी पेशा के बीच सही संबंध को दर्शाता है? यदि इस क्वेश्चन में हम देखें तो कितने एलिमेंट दिए गए हैं, एक तो शिक्षक, दूसरा शिक्षित और तीसरा है नौकरी पेशा। ठीक है, तीन इसमें एलिमेंट दिए गए हैं, इसलिए डायग्राम भी तीन ही हैं। देखिए हर बार तीन डायग्राम को एक दूसरे से कनेक्ट किया गया है और इनके बीच जो संबंध होता है हमें वो संबंध को पहचानना है और संबंध पहचानने के बाद उस संबंध के अनुसार कौन सा ऑप्शन सही होगा उसको हमें टिक करना है। ठीक है, शिक्षक, शिक्षित, नौकरी पेशा तीनों अलग-अलग होते हैं क्या? तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं क्या? क्या शिक्षक शिक्षक ही शिक्षित होगा और वही नौकरी पेशा होगा क्या? या शिक्षित ही शिक्षक होगा और वही नौकरी पेशा हो गया क्या? उनमें से कुछ नौकरी पेशा होंगे क्या? इस प्रकार से हमें इनको पहचानना है। ठीक है, तो देखा जाए तो देखिए शिक्षक कौन बन सकता है? शिक्षक एक शिक्षित ही बन सकता है, मतलब शिक्षित ही बनेगा शिक्षक, है ना। तो शिक्षक अंदर और शिक्षित बाहर, शिक्षित से बाहर नहीं हो सकता शिक्षक। ठीक है, शिक्षित ही तो शिक्षक बनेगा, तो शिक्षित बड़ा बना दें और शिक्षक उसके अंदर बना दें। और नौकरी पेशा क्या होगा कि बताइए, जितने भी लोग शिक्षित हैं क्या वो सभी की सभी नौकरी लग जाएंगे क्या? नहीं ना, उनमें से कुछ नौकरी लगेंगे, कुछ की नहीं लगेगी। इसलिए हम ऑप्शन नंबर सी तो इसका आंसर टिक नहीं कर सकते कि शिक्षित बना दें, सॉरी शिक्षक बना दें, शिक्षक के बाहर ये शिक्षित बना दें और फिर सभी की नौकरी लगवा दें, है ना, नौकरी पेशा सभी को बना दें। क्यों? क्योंकि नौकरी पेशा सभी बन जाए या सभी शिक्षित नौकरी पेशा हो जाए ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, या सभी शिक्षक नौकरी पेशा हो जाए ये सभी नहीं हो सकता। ठीक, तो हम इसमें देखेंगे क्या कि शिक्षक शिक्षित होंगे, है ना, मतलब सबसे छोटी इकाई हमने शिक्षक बनाया, शिक्षक क्या हो जाएंगे, शिक्षित ही होंगे शिक्षक। ठीक है, और नौकरी पेशा, नौकरी पेशा कौन होगा, उनमें से कुछ होंगे, इसलिए कुछ को नौकरी पेशा हमने बना दिए। कुछ शिक्षक नौकरी पेशा भी हो सकते हैं और कुछ शिक्षित भी नौकरी पेशा हो सकते हैं, तो दोनों का कुछ भाग हमने नौकरी पेशा से जोड़ दिया, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये रिलेशन समझ आया होगा। देखिए ये अपनी समझ की बात है, जितने अच्छे तरीके से हम इनको रिकॉग्नाइज कर पाते हैं या पहचान पाते हैं उतने ही आसानी से हम डायग्राम को सेटिस्फाई करा सकते हैं। ठीक है, इनके आपस के संबंध ही डायग्राम में हमें टिक करना होते हैं, यही होता है वेन आरेख। ठीक है, इसका देखते हैं हम नेक्स्ट टाइप।
नेक्स्ट क्वेश्चन, और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस टॉपिक का, ठीक है। इस टॉपिक से यदि किसी प्रकार का क्वेश्चन होगा तो वो इस प्रकार से हो सकता है, ज़्यादा संभावना है कि ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। क्या है क्वेश्चन को समझते हैं, फिर देखते हैं क्या इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। चलिए, निम्नलिखित आकृति का अध्ययन कीजिए। ये जो आकृति है इसको देखना है तथा नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये प्रश्न है, इसका उत्तर देना है। ये जो ट्रायंगल है वो दर्शाता है कि ये डॉक्टर है। ट्रायंगल डॉक्टर के पार्ट को दर्शाता है। ये जो सर्किल है वो प्रोफेसर को दर्शाता है। ये जो सर्किल है वो प्रोफेसर को दर्शाता है। और ये जो वर्ग कह लें इसको या आयत कह लें, वर्ग ही है, ठीक। विवाहित व्यक्ति है, इस वर्ग में विवाहित व्यक्ति है, ठीक है। अब जो क्वेश्चन कह रहा है उसको समझिए जरा ध्यान से। देखिए इसमें शब्दों का हेर फेर ही है बस। यदि शब्दों को पकड़ लिया तो आपके आंसर बिल्कुल करेक्ट आने वाले हैं। कौन सी संख्या ऐसे डॉक्टरों को दर्शाती है? किसको? डॉक्टरों को। मतलब केवल हमें आंसर इस पार्ट में से देना है, क्योंकि बताना डॉक्टरों को दर्शाने वाली संख्या ही है, ठीक है। जो विवाहित नहीं है, विवाहित मतलब वर्ग में नहीं है, वर्ग में नहीं है मतलब कौन कौन सी संख्या हट गई? छः हट गया, दो हट गया और तीन हट गया। तीन तो वैसे भी था ही नहीं डॉक्टर के बीच। डॉक्टर में आने वाली संख्याएं कौन कौन सी थी? एक, पाँच, छः, दो, क्योंकि इन्हीं में से देना था आंसर। कौन सी संख्या ऐसे डॉक्टरों को दर्शाती है? मतलब एक, पाँच, छः, दो ही हैं डॉक्टर बस, इसके अलावा कोई और डॉक्टर है क्या? नहीं है। इसके अलावा जब कोई और डॉक्टर नहीं है तो हमें इनके अलावा कोई और आंसर में देना ही नहीं है। मतलब एक आंसर आ सकता है, पाँच आ सकता है, छः आ सकता है, दो आ सकता है। और उसमें भी कंडीशन लगा दी जो विवाहित नहीं है। विवाहित वाले कौन से हैं? इस वर्ग वाले, तो वो दो हट जाएगा और छः हट जाएगा, ये दोनों भी हट जाएंगे। फिर बचा कौन? एक और पाँच। एक और पाँच में से कौन सा ऑप्शन में दिखता है? एक दिखता है, पाँच तो ऑप्शन में है ही नहीं, मतलब ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट होगा, ठीक है। पाँच भी आंसर हो सकता है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग पाँच को आंसर ही माना ही नहीं गया है। जब पाँच को आंसर ही नहीं माना गया है तो हमने ऑप्शन नंबर डी को टिक कर दिया है, ठीक। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि एक भी ऑप्शन में आए, पांच भी ऑप्शन में आए, दोनों ऑप्शन में आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन स्लैश करके आएंगे फिर वो, है ना, एक या पाँच, ठीक। और यहाँ पे जो हमें बताना था जो विवाहित नहीं है, केवल इतना बताना था। अच्छा, इसमें केवल ऐसा बताना हो कि केवल प्रोफेसरों की संख्या बताइए। मान लीजिए क्वेश्चन अगला है केवल प्रोफेसर बताने, ओनली प्रोफेसर कौन है इसमें, तो वो होगा चार। चार क्यों होगा? क्योंकि यदि इस वृत्त को देखें तो ये प्रोफेसर का वृत्त है, पाँच भी प्रोफेसर है, छः भी प्रोफेसर की संख्या है, चार भी प्रोफेसर की संख्या है। लेकिन हमने कहा था केवल प्रोफेसर, मतलब वो कोई और नहीं होना चाहिए, केवल प्रोफेसर अकेला होना चाहिए, तो चार इसका करेक्ट आंसर होगा। तो जो केवल शब्द है इस प्रकार के क्वेश्चन में, उस पर विशेष ध्यान रखना। जब भी कहीं पर केवल लग जाए तो वो कंडीशन को फिक्स कर देता है, तो केवल पे विशेष ध्यान रखें, ठीक है। नेक्स्ट है इसी में कितने डॉक्टर, मतलब इस बार फिर से हमें डॉक्टर ही बताने हैं। आंसर हमारा पॉसिबल हो सकता है एक पाँच छः दो में से, ठीक है। विवाहित हैं, विवाहित हैं मतलब ये वाला पार्ट छः दो आ गए, ठीक है। लेकिन प्रोफेसर नहीं, प्रोफेसर तो छः भी है क्योंकि ये सर्किल के अंतर्गत आता है ना, तो छः को भी हटाना पड़ेगा क्योंकि प्रोफेसर नहीं होना चाहिए। प्रोफेसर नहीं होना चाहिए मतलब सर्किल वाले सभी नंबर हटा दो, पाँच और छः हट गए डॉक्टर में से, कौन से बचे? एक और दो, लेकिन वो विवाहित होना चाहिए, एक विवाहित नहीं है इसलिए एक को भी हटा दिया, ठीक। पाँच छः हट गए प्रोफेसर की वजह से, एक हट गया क्योंकि केवल वो डॉक्टर था, अब बचा दो। दो ऐसा नंबर है जो कि डॉक्टर भी है और विवाहित भी है, ठीक है, लेकिन प्रोफेसर नहीं है, प्रोफेसर भी नहीं है, तो दो हमारा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सही होगा। बस इन शब्दों को ध्यान से समझ लेना, ये शब्दों को ध्यान से यदि समझ लेते हैं आप और फिर क्वेश्चन को यदि सॉल्व करते हैं तो डेफिनेटली आपका आंसर सही आने वाला है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये डायग्राम हमें दिया गया है, इसमें बताया गया है आयत पुरुषों को, त्रिभुज शिक्षित को, वृत्त शहरी को और वर्ग जनसेवकों को प्रदर्शित करता है। आयत, आयत किसके लिए कर रहा है? ये आयत किसके लिए बता रहा है? पुरुषों के लिए, ठीक है। और त्रिभुज, त्रिभुज किसके लिए बता रहा है? शिक्षित के लिए। वृत्त, वृत्त बता रहा है शहरी को, शहरी को दिखा रहा है वृत्त, और वर्ग दिखा रहा है जनसेवक को। ये किसके लिए दिखा रहा है? जनसेवक को।
ठीक है, अब देखिए जैसे हमने ये पढ़ा इसको क्लियर कर लिया। इसके बाद देखते हैं आगे जो क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से, नीचे मैंने ऑप्शन नहीं लिखे हैं, ऑप्शन मैं बोल दूंगा क्योंकि आगे और भी क्वेश्चन लिखने फिर वो स्क्रीन पर नहीं बनेंगे, इसलिए ऑप्शन मैंने नहीं लिखे। ठीक, निम्न में से कितने शिक्षित पुरुष हैं? कितने शिक्षित पुरुष मतलब त्रिभुज रेक्टेंगल, ठीक है, जो शहरी नहीं है, जो शहरी नहीं है, शहरी मतलब इस व्रत में नहीं आते हो। देखिए पुरुष कौन कौन है सबसे पहले तो देखते हैं, आठ, नौ, तेरह, चौदह, छः, चार, ग्यारह, बारह, सब पुरुष हैं ये। इसमें शहरी कौन है? व्रत वाले, तो छः, चार, बारह को हटा दें हम, तो बचते कौन है? तेरह, चौदह, ग्यारह, नौ, आठ। लेकिन कंडीशन क्या दी है, कितने शिक्षित पुरुष हैं? शिक्षित पुरुष पूछ रहा है, शिक्षित पुरुष कौन से होंगे? ग्यारहवा और चार, लेकिन चार क्या है? शहरी है, इसलिए शहरी को हटा देंगे तो ग्यारह करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है, और ऑप्शन में यही दिखा गया है कि ग्यारह है, नौ है, पाँच है और चार है। ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए थे जिनमें से ग्यारह इसका क्या करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि देखिए आप यदि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते हैं तो ऑप्शन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी आपको। ठीक है, है ना। तो इसमें क्या पूछा गया था, कितने शिक्षित पुरुष हैं, शिक्षित पुरुष पूछे गए थे, तो शिक्षित चार, पाँच, ग्यारह हैं और पुरुष इनमें से चार और ग्यारह हैं। ठीक है, जो कि शहरी नहीं है, शहरी चार है, इसलिए शहरी चार को हटा दिया, ग्यारह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर करें। नेक्स्ट है कितनी स्त्रियां, इसमें स्त्रियां बतानी जो कि शहरी और जनसेवक भी हैं। देखिए शहरी और जनसेवक तो हम बता सकते हैं कि शहरी हैं और जनसेवक हैं, जनसेवक हैं वर्ग वाले, शहरी हैं व्रत वाले, तो दस और छः ऐसे हैं जो शहरी और जनसेवक हैं। लेकिन स्त्रियां कहाँ हैं ये हमें नहीं पता, लेकिन इतना पता है जो पुरुष होंगे वो तो स्त्रियां नहीं बनेंगे ना, तो पुरुष वाले छः को हम हटा सकते हैं। देखिए सबसे पहले हम शहरी और जनसेवक को इसमें फाइंड करते हैं। शहरी कौन है? दस, जो जनसेवक भी है। शहरी कौन है? छः, जो जनसेवक भी है। यदि बारह को देखें तो वो जनसेवक नहीं है, तो जनसेवक और शहरी हो ऐसा नंबर सबसे पहले हमने खोजे, वो दो नंबर हमें मिले, वो दो नंबर कौन से हैं? दस और छः। शहरी और जनसेवक वाले दो नंबर हमें मिल गए, दस और छः। लेकिन इनमें छः पुरुष भी है, जबकि वो स्त्रियां हमें चाहिए, तो छः नहीं होगा, केवल दस बचता है अब, जो कि स्त्रियां हो सकता है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? दस होगा वो नंबर। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर दस होगा वो नंबर। क्यों? क्योंकि छः तो पुरुष है ना, जो जनसेवक शहरी तो है लेकिन वो पुरुष वाला नंबर है, वो पुरुष भी तो है। हमें चाहिए स्त्री, स्त्री चाहिए तो दस होगा, छः हटा देंगे, ठीक है, इसलिए दस इसका करेक्ट आंसर होगा। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, कितने अशिक्षित शहरी पुरुष हैं? शहरी पुरुष, पुरुष वाला तो है रेक्टेंगल और शहरी है स्क्वायर, सॉरी सर्किल। तो शहरी में और पुरुष में है बारह छः चार, यही है नंबर बस शहरी पुरुष के, ठीक है। शहरी पुरुष तो हमने देख ली, लेकिन अशिक्षित, अशिक्षित मतलब ये शिक्षित नहीं होने चाहिए, तो चार हटा देंगे, ठीक है। लेकिन जनसेवक भी है छः, इसलिए छः को भी नहीं ले सकते क्योंकि हमें शहरी पुरुष बताने हैं, वो भी अशिक्षित वाले, ठीक है। तो शहरी पुरुष होंगे होंगे बारह छः चार, जिसमें से अशिक्षित लेंगे तो शिक्षित को हटा देंगे, और शहरी पुरुष चाहिए इसलिए जनसेवक का छः नंबर भी हटा देंगे, तो केवल बचता है बारह। तो बारह होंगे अशिक्षित शहरी पुरुष, कितने होंगे? बारह। इसका करेक्ट आंसर होगा बारह। देखिए इस प्रकार से क्वेश्चन को करना है, ध्यान से बस समझना भर है, है ना। जो क्वेश्चन के शब्द हैं उनको अच्छे से समझना है, ध्यान से पढ़ना है, और उसके बाद यदि सॉल्व करेंगे तो बिल्कुल करेक्ट आंसर की ओर हम अग्रसर रहेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है, कितने शिक्षित पुरुष हैं जो शहरी क्षेत्र से हैं? शिक्षित पुरुष, शिक्षित त्रिभुज वाले हैं चार ग्यारह पाँच, पुरुष चार और ग्यारह हैं, ठीक, चार और ग्यारह आ गए। उसके बाद जो शहरी क्षेत्र से हैं, शहरी मतलब ये किसमें आना चाहिए? वृत्त में आना चाहिए, तो वो केवल चार हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा? चार। देखिए कैसे निकाला हमने, शिक्षित पुरुष, तो शिक्षित निकाले चार ग्यारह पाँच, पुरुष हैं चार और ग्यारह, ठीक है। जो शहरी क्षेत्र से हो तो वो केवल चार होंगे, ग्यारह नहीं है शहरी क्षेत्र से, इसलिए चार इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा, ठीक। यदि समझ आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को Subscribe कर दें और इस वीडियो का लिंक अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। एक क्वेश्चन जो मैं आपके लिए देता हूँ, ये क्वेश्चन केवल जनसेवक और केवल शिक्षित के बीच अंतर क्या होगा, आपको एज अ होमवर्क करना है और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। इसका आंसर मैं नेक्स्ट वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूंगा, ठीक है। वहां से आप अपने आंसर को मैच कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत आसान है, सभी आंसर जरूर करें इसका, ठीक है। चलिए तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।